Hello dear students, in the today's lecture I am going to explain you the few points that includes the blood pressure BP as well as the other point uh, like uh, car- electrocardiograph and the lymphatic systems etc and some abnormalities related to the blood and the car, uh, vascular uh, blood vascular system. Okay dear students, तो चलिए देखते हैं ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर क्या है और दुनिया में सबसे ज़्यादा पेशेंट जो है ब्लड प्रेशर के मिलते हैं, तो इसके पीछे रीज़न क्या है और इसको जानने के लिए आपको सबसे पहले ब्लड प्रेशर को समझना पड़ेगा, जिसका एब्रीविएशन है BP. B means blood, P means pressure. तो ब्लड प्रेशर डियर स्टूडेंट किसको बोलते हैं? The pressure that is exerted on the blood by the blood on the walls of the blood vessels. Blood vessels यानी जो खून, ब्लड की जो ट्यूब्स है, ब्लड की जो वेसल्स है, उसकी जो वॉल है, उसकी जो दीवारें है, उस वॉल के ऊपर जो प्रेशर पड़ता है, काय की वजह से? ब्लड की वजह से। ब्लड के क्या होने की वजह से? ब्लड के बहने की वजह से, फ्लो होने की वजह से, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने की वजह से जो ब्लड वेसल्स पर जो प्रेशर पड़ता है, उसकी वॉल पर जो प्रेशर पड़ता है, उस प्रेशर को बोलते हैं ब्लड प्रेशर। यानी ये एक जैसे एक पाइप है, उसमें पानी आप जा रहे हैं तो पानी पा, पानी उसमें से बह रहा है, तो पानी बहने के कारण, फ्लो होने के कारण उसकी पानी की पाइप की जो वॉल है उस पर जो प्रेशर पड़ेगा उसको पाइप का प्रेशर बोलेंगे, वाटर प्रेशर बोलेंगे। ऐसे ही हमारे ब्लड में, ब्लड बॉडी में जो ब्लड वेसल्स है, उस ब्लड वेसल्स में उसकी जो वॉल पर ब्लड के बहने की वजह से, फ्लो होने की वजह से जो प्रेशर पड़ता है उसको बोलते हैं ब्लड प्रेशर। तो डियर स्टूडेंट्स, <clears throat> I hope कि आपके समझ में आ गया होगा व्हाट इज़ ब्लड प्रेशर. यानी ब्लड की ट्यूब पर, उसकी वेसल्स पर, उसकी वॉल्स पर ब्लड के बहने की वजह से, फ्लो होने की वजह से पड़ने वाला प्रेशर जो ज़्यादातर देखा गया है कि वो आर्टरीज को ही गिना जाता है, क्योंकि आर्टरीज बॉडी के डेप्थ में होती है और डेप्थ वाली बॉडी, डेप्थ वाली वेसल्स ही जो बॉडी के अंदर ज़्यादा है उस उसी से सही ब्लड प्रेशर पता चलेगा। जो बॉडी के ऊपर ऊपर है जैसे वेंस है, वो तो आ, किसी दूसरे पार्ट की वजह से आपने आपकी बॉडी किसी चीज़ को टच कर दिया तो उसकी वजह से भी ब्लड नेचुरल बॉडी टेम्परेचर नहीं दिखा, ब्लड प्रेशर नहीं दिखाएगा। इसका मतलब आर्टरीज़ को जो है ज़्यादातर कंसीडर किया जाता है ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए। ओके, चलो देखते हैं वो इंस्ट्रूमेंट जिसके ज़रिए ब्लड प्रेशर चेक किया जाता है कि BP कितना है भाई आपका। तो उस इंस्ट्रूमेंट को क्या बोलते हैं? स्पिग्मोमैनोमीटर। स्पिग्मोमैनोमीटर, इसकी भी पूरी डिटेल आपको बताऊंगा। And it is usually measured by the from the arteries. मैंने पहले ही बता दिया आर्टरीज में ज़्यादातर चेक किया जाता है कि ब्लड प्रेशर कितना है, क्योंकि आर्टरीज बॉडी के डेप्थ में होती है। तो वो ब्लड प्रेशर को क्या बोलते हैं? आर्टेरियल ब्लड प्रेशर, यानी आर्टरी का blood pressure. The pressure that is exerted by the blood on the walls of the arteries. जो आर्टरी नाम की जो ब्लड की वेसल्स है, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है, जो प्योर ब्लड को ले जाती है हार्ट से पूरे बॉडी के ऑर्गन तक, उसकी वॉल्स पर पड़ने वाले प्रेशर को ब्लड के कारण उसको बोलते हैं आर्टेरियल ब्लड प्रेशर, यानी ABP.
Okay dear students, the pressure on the arterial walls during the ventricular contraction, that is systole, is systolic blood pressure. Dear students, ये देखिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ। ये जो पॉइंट था ये अभी तक का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट था कि <clears throat> कौन सा वाला पॉइंट, एसपी क्या है, सिस्टोलिक प्रेशर इसको बोलते हैं। एसपी यानी सिस्टोलिक प्रेशर। डियर स्टूडेंट, जब आर्टरी में से ब्लड जो है बह रहा है, यानी आर्टरी की वॉल पे जो प्रेशर पड़ रहा है वो है आर्टेरियल ब्लड प्रेशर। लेकिन वो जब, अ, बह रहा है तो उसके रीज़न देखिए क्या है। पहला रीज़न है कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हो गया है, यानी जो हार्ट की, आपको मालूम है दो हिस्से हैं, नीचे वाला वेंट्रिकल, ऊपर वाला आर्टरी, अ, आर्ट, एट्रिया या ऑरिकल। तो वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट होता है यानी सिस्टोल होता है, यानी नीचे का आधा वाला हार्ट जब सिस्टोल होता है, जब सुकड़ता है, तो उसके कारण जो अन-, ब्लड में, जो हार्ट में से जो ब्लड बाहर निकलता है और आर्टरीज में बहता है, तो उस टाइम पे जो प्रेशर पड़ता है आर्टरी की वॉल पर, काय की वजह से, आ-, वेंट्रिकल के सिस्टोल होने की वजह से, तो उसको बोलते हैं सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर यानी एसपी, सिस्टोलिक प्रेशर यानी आर्टरी में जो ब्लड अभी जल्दी जल्दी आ रहा है, फास्ट आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि कौ-, वेंट्रिकल जो है हार्ट का वो पार्ट जो सबसे बड़ा है वो सिस्टोल हो गया है, तो उस ब्लड प्रेशर को बोलते हैं सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर। नॉर्मली एक हेल्दी पर्सन का सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर एक सौ बीस, one twenty M M H G millimetre of mercury इतना होता है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर। यानी सुकड़ने के कारण, कॉन्ट्रैक्शन के कारण, वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन के कारण आर्टरी में जो ब-, ब्लड पे, आर्टरी वॉल पे जो ब्लड प्रेशर पड़ रहा है उसको बोलेंगे सिस्टोलिक, और वो है एक नॉर्मल इंसान का एक सौ बीस, one twenty M, M M H G. जबकि एक और ब्लड प्रेशर दो टाइप के होते हैं, एक अभी मैंने बता दिया एसपी, दूसरा है डीपी। डीपी किसको बोलते हैं? Diastolic blood pressure. Dear student, the pressure that is exerted on the arterial walls during the relaxation of the ventricles. जब वेंट्रिकल्स यानी हार्ट का वो पार्ट जो सबसे बड़ा है, जब वो रिलैक्स हो जाता है, यानी अभी तो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था तो एसपी हो गया, सिस्टोलिक हो गया जो 120 है एक नॉर्मल इंसान का, लेकिन अगर वो रिलैक्स हो गया, वेंट्रिकल्स जो पार्ट है अगर वो फूल गया, पहले की जैसा रिलैक्स हो गया, तो उस टाइम पर जितना ब्लड आर्टरीज में बहता है उसको बोलते हैं डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर यानी डीपी, और वो एक नॉर्मल इंसान का होता है eighty M M H G millimetre of mercury. यानी इंसान का एक नॉर्मल ब्लड बॉडी का जो ब्लड प्रेशर होता है वो होता है एसपी और डीपी। एसपी यानी कॉन्ट्रैक्शन के कारण one twenty M M H G एक नॉर्मल इंसान का, और डीपी यानी डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर फूलने की वजह से ब्लड प्रेशर वो है eighty M M H G. तो याद रखिए डियर स्टूडेंट्स, एक नॉर्मल बॉडी का ब्लड प्रेशर one twenty eighty M M H G होता है, one twenty systolic, eighty diastolic. Okay dear students, I hope कि आपके समझ में आया है। उसके बाद देखते हैं blood pressure is normally written as a one twenty and, uh, divided by one twenty oblique eighty M M H G. में एम एम एच जी में ब्लड प्रेशर को गिनते हैं, यानी मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी में गिनते हैं। Difference between the systolic and the diastolic blood pressure is called pulse.
Just a minute dear students, pulse pressure उसको बोलते हैं। क्यों? क्योंकि वो सिस्टॉल होने के कारण और डायस्टॉल होने के कारण जो है ब्लड की वॉल्स पर प्रेशर एक्सर्ट कर रहा है। तो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर के बीच के डिफरेंस को हम बोलेंगे पल्स प्रेशर, और वो हमेशा जाहिर सी बात है 120 minus eighty is equal to forty M M H G होगा, यानी पल्स प्रेशर हमारे बॉडी का normal pulse pressure 40 M M H G होता है। The deviation from the normal blood pressure values indicate the malfunctioning of the heart. अगर ये 120 एस पी अगर नहीं रहा, डी पी अगर 80 नहीं रहा, पल्स प्रेशर अगर 40 एम एम एच जी नहीं रहा, तो समझ लेना कि ये माल, माल फंक्शनिंग ऑफ हार्ट है, यानी आपका हार्ट जो है बराबर से काम नहीं कर रहा है। मतलब अगर इसके नीचे गया तो समझो लो ब्लड प्रेशर, इसके ऊपर चले गया तो समझो हाई ब्लड प्रेशर। इसका मीनिंग ये है कि माल फंक्शनिंग ऑफ हार्ट है, यानी दिल आपका बराबर से काम नहीं कर रहा है। ओके डियर स्टूडेंट, चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो जो मैंने अभी समझाया ये उसी से रिलेटेड है, चलिए देखते हैं। It may be due to the high, क्यों आपका हार्ट काम नहीं कर रहा है? हो सकता है कि हाई या लो ब्लड वॉल्यूम हो, ब्लड वॉल्यूम जो है ब्लड या तो ज़्यादा हो बॉडी में या तो कम हो। आर्टेरियल इन इलास्टिसिटी या हार्डनिंग ऑफ आर्टरीज हो, आर्टरी या तो हार्ड हो गई है या वो इलास्टिसिटी उसकी कम हो गई है, यानी उसमें इलास्टिसिटी नहीं रह गई है। तो अगर आर्टरीज जो है हार्ड अगर हो गई है तो ऐसी कंडीशन को बॉडी में आर्टेरियोस्क्लेरोसिस बोलते हैं। आर्टरीज का हार्ड हो जाना और बॉडी में जो है आर्टरी का इनइलास्टिसिटी की वाली कंडीशन में चले जाएगा, उस बीमारी को क्या बोलते हैं? आर्टेरियोस्क्लेरोसिस। या फिर क्या हो सकता है दूसरा कारण हार्ट के बराबर नहीं काम करने का, डिपोजिशन ऑफ the fat, यानी चर्बी फैट जमा हो गई है बॉडी में, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल आर्टरी में जाके जमा हो गई है, तो ऐसी कंडीशन को क्या बोलते हैं? एथेरोस्क्लेरोसिस। पहले वाली को क्या बोल रहे थे? आर्टेरियोस्क्लेरोसिस। आर्टेरियोस्क्लेरोसिस में आर्टरीज की वॉल हार्ड हो गई है, इनइलास्टिक हो गई है, और अगर डिपो चर्बी ज़्यादा जमा हो गई कोलेस्ट्रॉल में तो कोलेस्ट्रॉल जमा हो गई आर्टरीज में आके, तो इसको क्या बोलेंगे? एथेरोस्क्लेरोसिस। ये याद रखिए। Renal disease and emotion, hormonal changes, kidney से रिलेटेड डिजीज़ और आपके जो जज्बात इमोशन होते हैं वो भी हार्मोनल चेंज करते हैं बॉडी में, जिसके कारण ऐसा हो सकता है कि हार्ट बराबर काम ना करे। ओबेसिटी, मोटापा जो है ये भी एक कारण हो सकता है। इतने सारे कारण हैं जो आपके हार्ट को नॉर्मली फंक्शन नहीं करने देते। Blood pressure lower than the normal, अगर नॉर्मल से लोअर हो गया है यानी सिस्टोलिक 120 से 90 तक चला गया है और डायस्टोलिक 80 से 60 तक चला गया है, तो इसको बोलते हैं, इस कंडीशन को बोलते हैं हाइपोटेंशन। हाइपोटेंशन वाली कंडीशन यानी लो ब्लड प्रेशर बोलते हैं। और अगर हाई हाई हो गया है नॉर्मल से, अगर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो है फोर्टी वन, एक सौ बीस, वन ट्वेंटी से जो है वो वन फोर्टी तक चला गया है और एटी से डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर नाइन्टी पे चले गया है, तो समझ लेना इस कंडीशन को हम क्या कह सकते हैं, इस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपरटेंशन। तो याद रखिए हाइपरटेंशन में ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है और हाइपोटेंशन में ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। याद रखिए लोअर कितना हो जाता है, 120 वाला 90 पे चले जाता है, 80 वाला 60 पे चले जाता है। तो हाइपरटेंशन वाली कंडीशन आ गई है। हाइपरटेंशन 120 वाला 140, 140 पे चला गया और 80 वाला 90 पे चला गया है, तो समझ लीजिए कंडीशन आ गई है बॉडी में हाइपरटेंशन वाली। Okay dear students, various factor that affect the blood pressure are cardiac output. ऐसा क्यों होता है? कार्डियक आउटपुट इसको अफेक्ट कर सकते हैं, पेरीफेरल ब्लड इसको जो है अफेक्ट कर सकता है, एज फैक्टर हो सकता है, जेंडर हो सकता है, वेनस रिटर्न जो है ये हो सकता है, स्लीप, इमोशन, एक्सरसाइज, एनजाइटी वगैरह ये सब कारण हो सकते हैं। Okay dear student, blood pressure increases with the age. जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है ब्लड प्रेशर भी उसके साथ जो है इंक्रीज होते जाता है due to the increase in the inelasticity of the blood vessels, क्योंकि ब्लड वेसल्स में जो है इनइलास्टिसिटी जो है बढ़ती जाती है, यानी इलास्टिसिटी वाला मामला कम होते जाता है एज के साथ साथ। The amount of the blood brought to the heart via the veins per unit time is called the venous return. Venous return ये टर्म है, ये, ये थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ। The amount of the blood brought to the heart, जितना ब्लड दिल में लाया गया है via the veins per unit time, एक दिए गए टाइम में वेंस के थ्रू बॉडी हार्ट में जितना ब्लड वेंस ने लेकर आई है उस, उस, उस एक गिवन टाइम में उस पूरे ब्लड के अमाउंट को जो हार्ट में भी आया है वेंस ने लेकर, वेंस से होते हुए आया है, उसको वेनस रिटर्न बोलते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो हमने देखा कि वेनस का रिटर्न किसको कहते हैं। अब देखते हैं एक और छोटा सा पॉइंट देख लेते हैं डियर स्टूडेंट्स के blood pressure is also directly proportional, directly proportional है काय के लिए, काय के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है to the length of the blood vessels, यानी ब्लड वेसल्स की जितनी लेंथ है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ब्लड प्रेशर होता है। ये पॉइंट आप याद रखिए। उसके बाद देखते हैं एक और पॉइंट, ब्लड प्रेशर यानी BP can also be affected by the vasoconstriction और the vasodilation. Vasoconstriction, vasodilation यानी जो ब्लड वेसल्स जो होती है उसके कंस्ट्रिक्शन पर भी डिपेंड करता है कि ब्लड प्रेशर कैसे होगा। ओके डियर स्टूडेंट, एक और पॉइंट देख लेते हैं फीमेल के ताल्लुक से। Female have a slightly lower BP, female में थोड़ा सा BP ज़्यादा हो जाता है, सॉरी कम हो जाता है as compare to male as her age before menopause. Menopause के पहले वाली एज में वो मेल के कंपैरिजन में फीमेल का ब्लड प्रेशर कम रहता है। However the risk of the high BP increases in the female after the menopause, यानी फीमेल की बॉडी में जो मीनोपॉज वाला, मीनोपॉज सेटन, मीनोपॉज वाली जो लाइफ होती है, यानी जिसमें फीमेल जो है रिप्रोडक्टिव लाइफ जीती है, यानी अपने बच्चे को जन्म दे सकती है, उस टाइम पर, उस पीरियड में जो कि तेरह साल से फोर्टी फाइव ईयर का ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ड्यूरेशन होता है फीमेल की लाइफ का, तो उस टाइम पर जो है ब्लड प्रेशर मेल के कंपैरिजन में फीमेल में लोअर होता है। लेकिन जब मीनोपॉज रुक जाता है, सेट हो जाता है, तो उस टाइम पर यानी बढ़ती हुई एज के साथ फीमेल में ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, इसके चांसेस होते हैं ज़्यादा। ओके डियर स्टूडेंट, चलिए बढ़ते हैं और अब देखते हैं आज का बहुत ही important point, that is the measurement of the blood pressure. Blood pressure को मेज़र कैसे करते हैं, कैसे गिनते हैं? तो डियर स्टूडेंट, ब्लड प्रेशर को जिस इंस्ट्रूमेंट से मेज़र करते हैं उसको बोलते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर। स्फिग्मोमैनोमीटर, और स्फिग्मोमैनोमीटर आपके सामने दिख रहा है, ये जो है ये है स्फिग्मोमैनोमीटर, और ये जो डॉक्टर कान में लगाते हैं ये है स्टेथोस्कोप। तो स्टेथोस्कोप और स्फिग्मोमैनोमीटर ये दोनों की मदद से आपके बॉडी का ब्लड प्रेशर चेक किया जा सकता है। This instrument consist of a inflatable rubbering back cuff. इसमें देखिए ये जो दिख रहा है ये वाला जो पार्ट है ये एक रबर का एक बेल्ट टाइप होता है, कफ जिसको बोलते हैं रबर बैक कफ, वो जिसको कवर्ड किया जाता है, जो कवर्ड होता है एक्चुअली कॉटन के क्लॉथ से, जिस पे कॉटन का एक कपड़ा डाला हुआ होता है। It is ये जो ये जो मैंने अभी बताया rubber back cuff, it is connected with the help of tubes to the mercury mano manometer. तो देख रहे होंगे आपके दो ट्यूब दिख रहे हैं, तो ये दिख रहा है मर्क्यूरी मैनोमीटर जिस पे रीडिंग है, तो रीडिंग मीटर इस पे लगा हुआ है। तो एक साइड जो है यहाँ पर आप गौर से देखिए, ये जो कफ है इसका एक ट्यूब के ज़रिए कनेक्शन दिया हुआ है ये रीडिंग मीटर से, जिसके अंदर मर्क्यूरी के ज़रिए अपन रीडिंग चेक करेंगे। और दूसरा जो साइड है, दूसरा जो साइड है वो दूसरा साइड रबर बल्ब से, यानी एयर एयर पंप जिसमें लगा होता है उससे दूसरा पाइप जुड़ा होता है। तो इससे क्या करेंगे, एयर भरेंगे और इसको जो है ये इस ये जो कफ है इसको पहले ह्यूमन के हैंड के अपर आर्म पर, यानी ऊपर का बाइसेप ट्राइसेप वाला जो एरिया होता है उस पर जो है रैप कर देते हैं, उस पर लपेट देते हैं कपड़े को। और उसके बाद ये जो पंप दिख रहा है एयर पंप रबर का, इससे हवा भरते हैं और हवा भरने के बाद ये हवा इधर से इधर जाती है और इस तरह से ये कफ से होते हुए उस एरिया को सुन कर देती है, ताकि वहाँ का थोड़ी देर के लिए ब्लड प्रेशर जो है साइलेंट हो जाए। और उसके बाद अचानक से उस हवा को, उस नॉब को खोल देते हैं ताकि ये जो एयर है ये टाइ ये ट्यूब के ज़रिए वो एयर यहाँ जाए और रीडिंग मीटर पर जो है आपका ब्लड प्रेशर बताए स्क्रीन पर यहाँ पर। तो कैसे चेक किया जाता है चलिए देख लेते हैं थोड़ी सी उसकी डिटेल। तो ब्लड प्रेशर आपने कई बार चेक भी किया होगा। The instrument is placed at the level of the heart, heart की लेवल पर जो है इंस्ट्रूमेंट को रखा जाता है। And a cuff is tightly wrapped around upper arm, और आपके हाथ के ऊपर वाले हिस्से में यानी जहाँ बाइसेप ट्राइसेप है वहाँ पर वो जो पट्टा मैंने बताया कॉटन का क्लॉथ जिस पे लगा हुआ है उसको लपेट देते हैं, रैप कर देते हैं। The cuff is inflated till the brachial artery is blocked. उस एरिया में जो आर्टरी है ब्रैचियल आर्टरी, उसको इतना फिट कर देते हैं, उसमें इतनी हवा भर देते हैं कि वो ब्लॉक हो जाए due to the external pressure, बाहर के प्रेशर के कारण। In the pressure in the cuff is slowly lower till the first pulse.
sound is heard. और फिर उसके बाद वो जब प्रेशर वहाँ पे टाइट हो जाता है तो वहाँ की जो मसल्स है उस वो टाइट हो जाती है और उसके बाद अचानक से एक डॉक्टर जो है वो एयर को क्या करता है, लूज़ कर देता है, एयर को रिलीज़ कर देता है, उसमें से एयर निकाल देता है। जैसे ही एयर निकालते हैं तो क्या होता है, जस्ट अ मिनट, जैसे ही एयर को निकालता है उसमें से क्या होता है, एक साउंड आता है। वो साउंड जो आता है वो पहला साउंड जो होता है वो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर का होता है और उसके बाद थोड़ी देर के बाद दूसरा साउंड होता है वो डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर का होता है। तो जब पहला साउंड आता है तो उसको कोरो कोरोटकॉफ साउंड बोलते हैं। ओके, तो कोरोटकॉफ साउंड पे क्या मिलता है, ब्लड प्रेशर जो है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर मिलता है और दूसरा वाला जो साउंड है उस पर डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर मिलता है। इस तरह से पहले जब साउंड आता है तो तब रीडिंग चेक की जाती है और जब दूसरा ब्लड साउंड आता है तो दूसरी रीडिंग चेक की जाती है। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो इस तरह से ब्लड प्रेशर को स्पिग्नोमैनोमीटर और स्टेथोस्कोप के ज़रिए चेक किया जाता है। स्टेथोस्कोप जो है आपके जो है हार्ट हा, हाथ पर रखा जाता है ताकि वो आवाज़ को सुना जा सके। ओके डियर स्टूडेंट्स, और उसके बाद देखते हैं हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन तो मैंने पहले ही आपको समझा दिया। Persistently raise blood pressure higher than the normal is called hypertension. मैंने पहले ही आपको बता दिया एक वन फोर्टी सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर अगर हो गया और डायस्टोलिक ब्लड ब्लड प्रेशर 90 अगर हो गया तो समझ लो कंडीशन आ गई है हाइपरटेंशन वाली। और ऐसा होने से डेंजरस कंडीशन में बॉडी जा सकती है अगर ये और आगे बढ़ गया 180 और 120 तक पहुंच गया, यानी सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर अगर 180 तक पहुंच गया और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर अगर 120 तक पहुंच गया तो समझ लेना कि ये डेंजरस कंडीशन आ गई है बॉडी में और हो सकता है कि बॉडी जो है, बॉडी की बहुत सारी दूसरी प्रॉब्लम बॉडी फेस करे, जैसे कि it may damage the heart, heart को डैमेज कर सकता है, ब्रेन को डैमेज कर सकता है, इवन किडनी को भी डैमेज कर सकता है, क्योंकि इतना ज़्यादा प्रेशर अगर होगा तो ज़्यादा ब्लड जाएगा और ज़्यादा ब्लड जाएगा तो ये ऑर्गन बराबर से काम नहीं कर सकेंगे, वो डैमेज हो सकते हैं, जिसके कारण मल्टी ऑर्गन डिफेक्ट के कारण जो है दूसरी प्रॉब्लम आ सकती है और डेथ हो सकती है। Under the condition of the hypertension, अगर हाइपरटेंशन वाली कंडीशन बॉडी में आ गई है तो क्या होता है, heart uses more energy for pumping, ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी हार्ट को चाहिए पंपिंग करने के लिए, which cause the angina pectoris, जिसकी वजह से एंजियो पेक्टोरिस वाली कंडीशन आ सकती है बॉडी में। एंजियो पेक्टोरिस किसको बोलते हैं, due to the lower low blood supply to the cardiac muscles. Angina pectoris मतलब कम ऑक्सीजन मिल रहा है, कम कम ब्लड मिल रहा है हार्ट वाले मसल्स को, इसकी वजह से बॉडी में पेन होने लगता है चेस्ट के अंदर। इस कंडीशन को बोलते हैं angina pectoris, which may lead to the myocardial infarction. तो डियर स्टूडेंट, एंजियो पेक्टोरिस वाली कंडीशन आ सकती है हाइपरटेंशन के कारण, यानी चेस्ट में पेन हो सकता है क्योंकि लो ब्लड सप्लाई हो रहा है ब्लड, अ, हार्ट को। ओके डियर स्टूडेंट, उसके बाद कार्डियक मसल्स को। There are more chances of brain hemorrhage due to the hypertension as arteries in the brain are less protected by the surrounding tissue as compared to the other organs. Brain में ब्रे-, ब्रेन, ब्रेन हेमरेज वाली कंडीशन में जा सकता है क्योंकि वहाँ की आर्टरी जो है वो लेस प्रोटेक्टेड है। और किडनी में क्या हो सकता है, हाइपरटेंशन में cause the kidney failure, kidney fail हो सकती है आपकी। ओके डियर स्टूडेंट, तो ये थे हाइपरटेंशन से रिलेटेड कुछ बातें। अब देखते हैं C A D. C A D पे क्वेश्चन आता है। सी ए डी का फुल फॉर्म है कोरोनरी आर्टरी डिजीज। सी से कोरोनरी, ए से आर्टरी, डी से disease. It is also known as atherosclerosis, जो मैंने आपको पहले भी बताया है। In this condition, calcium, fat, cholesterol and the fibrous tissue gets deposited in the blood vessels, supplying blood to the heart muscles and making the lumen narrow. इसमें क्या है, ब्लड में जो है, अ, जो टिश्यू है, खासकर कौन से वाले टिश्यू। ओके डियर स्टूडेंट, तो समझ में आ गया होगा कि सी ए डी मतलब ऐसी कंडीशन बॉडी में जिसमें आर्टरी के अंदर जो है फैट डिपॉजिट हो जाती है। उसके बाद देखते हैं एंजीना पेक्टोरिस। एंजीना पेक्टोरिस कौन सी कंडीशन है dear students? The pain in the chest resulting from a reduction in the blood supply to the cardiac muscles because of the atherosclerosis और आर्टेरियोस्क्लेरोसिस। एथेरोस्क्लेरोसिस या आर्टेरियोस्क्लेरोसिस के कारण अगर ब्लड सप्लाई की कमी हो गई है तो समझ लो चेस्ट में पेन वाला है और उस कंडीशन को हम बोलते हैं एंजियो पेक्टोरिस। तो मैंने आपको पहले ही वो समझा दिया। उसके बाद एंजियोग्राफी, हार्ट प्लांटेशन और साइलेंट हार्ट अटैक, ये कोरोना के कारण रिड्यूस हो चुके हैं पार्ट। अब देखते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलिए डियर स्टूडेंट देखते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ किसको बोलते हैं। डियर स्टूडेंट सीधी सी बात है, ये एक ग्राफ है। जब हमारा हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है, रिलैक्स होता है, उस टाइम पर एक ग्राफ बनता है स्क्रीन के ऊपर, अ, कंप्यूटर की। वो ग्राफ जो है आपके दिल की धड़कन को दिखाता है, उसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। द ग्राफ, या चलिए कुछ पॉइंट देख लेते हैं। The graphical recording of the electrical variation detected by the surface of the body during the during their propagation through the walls of the heart. दिल की जो वॉल्स है, दिल की जो वॉल्स है, उस वॉल्स के ज़रिए अपने बॉडी में जो भी दिल एक्टिविटी कर रहा है, दिल एक ही एक्टिविटी करता है, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन, यानी डायस्टोल और सिस्टोल। तो उस टाइम पर जो पंपिंग एक्शन के कारण जो हार्ट में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है, उस कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन को ग्राफ के ज़रिए जो रिकॉर्ड किया जाता है, उसी रिकॉर्ड को बोलते हैं ECG यानी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ।
This recording may be in the form of the print out, या, या तो इसकी प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या फिर डायरेक्ट स्क्रीन पर इसको देख सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट जो इस, इस काम को करके देता है, ग्राफ को निकाल के देता है, उसको ECG मशीन या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलते हैं। ओके, तो एक इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ यहाँ पर आपको दिख रहा है। This instrument detect the detect and employs the signals. ये सिग्नल्स इसको मिलते हैं, वो सिग्नल्स के जरिए ऐसा ग्राफ ये बना कर देता है। वेरियस इलेक्ट्रोड्स, जिसमें इलेक्ट्रोड्स जो है बॉडी पर लगाए जाते हैं और वो इलेक्ट्रोड्स ये सिग्नल को कैच करते हैं। ओके डियर स्टूडेंट, और रिकॉर्ड भी करते हैं। तो फोर इलेक्ट्रोड्स कहाँ लगाए जाते हैं? वो लिम्स पे लगाए जाते हैं, यानी हाथों और पैरों पर। तो दो उसमें से आर्म्स पे हाथ पे लगाते हैं, दो पैर पे लगाते हैं। ओके, तो इस तरह से चार इलेक्ट्रोड आपके लिम्स पर, यानी दो हैंड पर और जो दो पैरों पर लगाते लगाए जाते हैं। ओके, और छः इलेक्ट्रोड्स, छः six electrodes are position in the region of chest, और छः इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोड को आपके चेस्ट वाले रीजन पे लगाते हैं, जो कि चेस्ट के एरिया की रिकॉर्डिंग करता है। Okay, in normal record three types की वेव्स मिलती है। तो एक नॉर्मल कार्डियोग्राफ में तीन टाइप की वेव मिलती है, एक को बोलते हैं पी वेव, एक को बोलते हैं Q R S complex wave और एक को बोलते हैं टी वेव। चलिए देखते हैं पी क्यू आर एस और T, P Q R S T ये वेव देखते हैं। तो पी वेव आपको बताता हूँ मैं, यहाँ आपको दिख रही होगी, देखिए ये एक कार्डियोग्राफ है, इसमें पी वेव, पी वेव क्या है? It is small upward, ऊपर की तरफ एक जाने वाली एक छोटी सी वेव है from base line of the graph and it represent the atrial depolarization. तो एट्रियल डिपोलराइजेशन को दिखाने वाली वेव जो है इसको पी वेव बोलते हैं। और Q R S wave start as a slight downward, पहले थोड़ा सा नीचे की तरफ, उसके बाद continuous as a sharp and the large upright wave, और उसके बाद ऊपर की तरफ बहुत शार्पली ये अपवर्ड डायरेक्शन में जाती है और उसके बाद एंड्स इन अ डाउनवर्ड और फिर से नीचे की तरफ आती है, इसको बोलते हैं Q R S wave which represents the ventricular depolarization. तो चलिए इसको ज़रा थोड़ा सा मैं डिटेल में समझा देता हूँ आपको। ये देखिए, ये है पी वेव, तो जिसमें इस तरह से ये ऊपर की तरफ छोटा सा वेव बनती है। ओके, उसके बाद है दूसरा वाला wave Q R S wave. तो क्यू में ये थोड़ा सा पहले डाउनवर्ड की तरफ जाती है, फिर डायरेक्ट अपवर्ड डायरेक्शन में जाती है और फिर वापस से नीचे डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाती है। तो ये जो तीन पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ये पॉइंट है क्यू आर एस वेव, यानी ये दिखाता है कि वेंट्रिकल में डिपोलराइजेशन हो गया है। ये जो ऊपर की तरफ छोटी सी एक वेव थी जिसका नाम पी वेव था, ये क्या दिखाता है कि एट्रियल में डिपोलराइजेशन हो गया है। और जाहिर सी बात है इसके बाद जो वेव आने वाली है वो टी वेव ही होगी ऊपर की तरफ। ये जो दिख रही है टी वेव है और ये अब डीपोलराइजेशन नहीं, ये रिपोलराइजेशन दिखाएगा। तो देखिए dear student, T wave it is small wide and upward elevated wave, ऊपर की तरफ गई हुई वेव है और it represent it represent the ventricular repolarization. तो इससे पता चलता है कि वेंट्रिकल रिपोलराइज हो गया है। अब देखिए आप यहाँ पर इसका मीनिंग क्या है। इसका मीनिंग ये है कि पी वेव मतलब एट्रिया, डीपोलराइज हो गया, क्यू आर एस वेव मतलब वेंट्रिकल डीपोलराइज हो गया और टी वेव मतलब वेंट्रिकल रिपोलराइज हो गया। यानी इसका मीनिंग ये है कि एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हुआ, इसका मीनिंग ये है कि एट्रिया डायस्टॉल हुआ और वेंट्रिकल डायस्टॉल हुआ, और इसका मीनिंग ये है कि एट्रिया और वेंट्रिकल ये दोनों, सॉरी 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 थोड़ा रॉन्ग बता दिया, एक बार फिर से मैं बताता हूँ आपको। इसका मीनिंग ये है कि डीपोलराइज हुआ यानी एट्रिया जो है कॉन्ट्रैक्ट हो गया। इसका क्यू आर एस का मीनिंग ये है कि वेंट्रिकल जो है वो सिस्टॉल हो गया और टी वेव का मीनिंग है कि वेंट्रिकल जो है वो डायस्टॉल हो गया है। तो इससे पता ये चलता है कि दिल की जो है एक बार की कार्डियक साइकिल कंप्लीट हुआ है और इस तरह से ग्राफ बनता है। ग्राफ एक बार फिर से देख लीजिए, ये मैं आपको बना के दिखाता हूँ। ये हो गया पी वेव, फिर ये क्यू आर और ये एस वेव और उसके बाद ये टी वेव। इस तरह से जो वेव बनता है, इस तरह से जो ग्राफ बनता है उसको बोलते हैं P Q R S wave, यानी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जो आपके दिल की धड़कन को दिखा रहा है। ओके, उसके बाद देखते हैं डियर स्टूडेंट एक और topic, lymphatic system. Lymphatic system consist of lymph, lymphatic vessels, some organs and tissue. Lymph है उसमें, LYMPHATIC वेसल्स है और कुछ ऑर्गन है और टिश्यू है। द वर्ड्स लिम्फ, लिम्फ का मीनिंग क्या है? क्लियर वाटर। लिम्फ यानी clear water and it is a fluid connective tissue. एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, almost similar to the composition of the blood. Blood के जैसे ही है, सिर्फ ब्लड में से आरबीसी आप निकाल दीजिए, प्लेटलेट्स निकाल दीजिए और कुछ प्रोटीन निकाल दीजिए, समझ लीजिए वो लिक्विड आपका लिम्फ है, lymph. Okay, fluid from the intercellular spaces of the body tissue enters into the lymphatic vessels from the hair. ये फ्लूइड जो है आपके बॉडी के सेल के बीच में जो स्पेस है, इंटर सेलुलर स्पेस, वहाँ पर जो भी लिक्विड है वो ब्लड टिश्यू में जाता है, टिश्यू से LYMPHATIC SYSTEM में जाता है, LYMPHATIC SYSTEM से ये डिस्चार्ज होता है ब्लड में और ब्लड के वेंस में, और ब्लड के वेंस से होते हुए ये डक्ट से होते हुए राइट लिम्फेटिक डक्ट में जाता है। तो एक अच्छे से डायग्रामेटिकली आप देख सकते हैं, जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ये LYMPHATIC SYSTEM है और रेड रेड जो दिखता है वो ब्लड वास्कुलर सिस्टम है। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो यहाँ से आप ये डायग्रामेटिकली देखिए, ग्रीन में देखिए आप ये LYMPHATIC SYSTEM दिख रहा है और बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन जो है अपना डिस्चार्ज करते हैं LYMPHATIC SYSTEM में, और LYMPHATIC SYSTEM blood vascular system blood में डालता है और ब्लड उसको हार्ट में ले जाता है, हार्ट उसको लंग्स में ले जाता है और ऑक्सीजनेटेड होता है, किडनी में ले जाता है, वेस्ट मटेरियल निकालता है और लंग्स में जाके सी ओ टू को फिर रिलीज़ करता है। तो LYMPHATIC SYSTEM और ब्लड वास्कुलर सिस्टम, ये दोनों सिस्टम एक दूसरे के साथ CIRCULATORY SYSTEM को मेंटेन करते हैं और इस तरह से ये टॉपिक यहाँ पर ख़त्म होता है। Thank you very much for watching this video.